हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं google search console. इसे आखिर हम किस तरीके से यूज करेंगे, आखिर इसका यूज क्या है और एक्चुअली में आखिर ये काम किस तरीके से करता है, तो चलिए जान लेते हैं। सबसे पहले कुछ मोटी-मोटी बातें हैं जो कि मैं चलिए आपको यहाँ पर बता देता हूँ। google search console एक यहाँ पर आपको अपनी वेबसाइट को यहाँ पर एक कनेक्ट करना होता है, इस तरीके से समझ सकते हैं। उसके बाद में जो भी आपकी वेबसाइट है वो गूगल सर्च में जाने लगती है, यानी कि गूगल में आपकी जो वेबसाइट है वो दिखने लगती है। इसी के साथ में जो आप पोस्ट लिख रहे हैं, ब्लॉग लिख रहे हैं, तो वो आपके वहाँ पर दिखने लगते हैं। तो इससे यह है कि ट्रैफिक है वो आपकी वेबसाइट पर ज़्यादा आता है। इसी के साथ में जो इम्प्रेशन वगैरह पढ़ते हैं तो वो ज़्यादा पढ़ते हैं और इससे यह है जब इम्प्रेशन और लोग देखेंगे आपकी वेबसाइट को और इसी के साथ में आर्टिकल लिखते हैं, अगर आर्टिकल पढ़ता है कोई भी तो आपका जो ट्रैफिक है बहुत ज़्यादा आने लगता है और उतनी ही ज़्यादा कमाई होती है। तो चलिए वीडियो को बिना देरी करते हुए हम जान लेते हैं कि आखिर google search console से हम अपनी वेबसाइट को किस तरीके से अटैच करेंगे।
तो ये मेरी वेबसाइट है, मैंने यहाँ पर चौदह आर्टिकल लिख दिए हैं। चलिए मैं यहाँ पर एक न्यू टाइप में ओपन कर लेता हूँ और मैं उसमें लिखूँगा google search console, ठीक है। उसके बाद में हमारे सामने इस तरीके से आ जाएगी ये वाली वेबसाइट साइन अप वाली। इस पर हम सिंपली क्लिक करेंगे साइन पर, ठीक है। उसके बाद में आपको इस आइकन पर सिंपली क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर कुछ चीज़ों को समझ लेना है, जैसे कि ऐड, इस पर आप ऐड कर सकते हैं। मैं पहले ही एक वेबसाइट मेरी इस पर ऐड हो चुकी है, ठीक है, तो ये इसलिए दिखा रहा है। अगर आपकी नहीं है तो ये आपको देखने को नहीं मिलेगा इस तरीके से, ठीक है। तो चलिए सिर्फ आपको ऐड वाला ये ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। उसके बाद में आप डू नेम के थ्रू, यूआरएल के थ्रू कर सकते हैं। तो चलिए मैं अपनी वेबसाइट पर जाता हूं। अपनी वेबसाइट का मैं यहाँ पर डू नेम यहाँ पर ले लेता हूँ, इसे कॉपी कर लेता हूँ, ठीक है। यह है तो यूआरएल, और पर हम यहाँ पर जाएंगे, बाकी दोनों सेटों से हम हटा देंगे, ठीक है। जैसे कि हम इसे हटा देंगे स्लैश के लिए, और उसके बाद में एच टी टी पी इसे भी हटा देंगे, ठीक है। उसके बाद में कंटिन्यू पर हम सिंपली क्लिक करेंगे। verification हो रहा है, यानी कि verification do name, ठीक है। तो इसे आपको यहाँ पर कॉपी कर लेना है, आप ऊपर देख पा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सर्च बार में लिख देना है होस्टिंग या होस्टिंगर, ठीक है। इस तरीके से लिखेंगे तो इसमें आपको पहले लॉगिन होना होगा। तो मैं चलिए इस पर सिंपली क्लिक करूँगा और अपनी ईमेल आईडी से लॉगिन हो जाऊँगा यहाँ पर, ठीक है। ईमेल आईडी पासवर्ड डाल दिया है, उसके बाद मैं लॉगिन हो जाता हूँ। लॉगिन होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से पेज ओपन हो जाएगा। आपको यहाँ पर मिल जाएगा डू नेम का ऑप्शन, ठीक है, जो कि आप देख पा रहे हैं। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आपका जो भी डू नेम होगा वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो हम इस पर डू नेम पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। यहाँ पर ऑटो का भी ऑप्शन देखने को मिल गया है, ठीक है। तो इसे आप ऑफ भी कर सकते हैं, ऑन भी। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ।
उसके बाद में आपको यहाँ पर मिलेगा डी एन एस का ऑप्शन, इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। आपके सामने फिर कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा सब कुछ, आप देख पाएंगे, ठीक है। तो आपको करना क्या है, पहले आपको ये ए वाला ऑप्शन देखने को मिल रहा है, पहला ऑप्शन, इसमें आपको सिलेक्ट करना है टी एक्स टी, ठीक है। उसके बाद में आपको टी एक्स टी वाले ऑप्शन में इसमें आपको कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो चलिए मैं सबसे पहले यहाँ पर जाऊँगा google search console में और हम इसे कॉपी कर लेते हैं यहाँ से। उसके बाद में हम इसे पेस्ट करेंगे। मैं यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। उसके बाद में ऐड रिकॉर्ड, ठीक है, इस पर हम सिंपली क्लिक कर देंगे। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ और जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो आपका नीचे की तरफ ऐड हो जाएगा। तो आप देख पा रहे हैं जो कि डी एन एस रिकॉर्ड, यानी कि आप इसमें देख सकते हैं डी एन एस में, ठीक है। जैसे कि मैं ऊपर की तरफ चलिए स्क्रॉल करता हूँ, आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर अभी नहीं देखने को मिल रहा है, तो इसका मतलब नीचे की तरफ होगा, ठीक है। तो ये आ गया है, आप देख सकते हैं, इसका मतलब ये ऐड हो चुका है हमारा, ठीक है। तो यहाँ से आप इसे डिलीट करना चाहें डिलीट भी कर सकते हैं, एडिट करना चाहें एडिट भी कर सकते हैं। तो हम इसे ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है। अगर आपने पहले कभी कर रखा होगा, अगर आप कर रहे हैं तो आपका एक ही बार होगा और एक ही ठिया आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो इस बात को आपको टेंशन लेना नहीं है। उसके बाद में हम बैक आएंगे, यहाँ से हम वेरीफाई कर देंगे। अब ये हमारा वेरीफाई हो रहा है, देख सकते हैं verification हो चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर अपने डू नेम को यहाँ पर वेरीफाई करेंगे, जो कि google search console से, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको sitemap को यहाँ पर सेट करना है। अब वो किस तरीके से करेंगे, क्योंकि अगर ये दोनों चीज़ें यहाँ पर सेट होंगी और वेरीफाई होंगी तभी आप अच्छी तरीके से कर पाएंगे। तो उसके लिए आपको करने के लिए यहाँ से आपको पहली बात तो ये, अगर ये ऑप्शन आ रहा है वेरीफाई का, ठीक है, तब तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो आपको दो तीन मिनट रुक जाना है, क्योंकि हो सकता है आपको यहाँ पर टाइम लग जाए, ठीक है। तो मैं, मेरा वेरीफाई आ गया है, ठीक है, तो मैंने यहाँ से डन कर दिया है। उसके बाद में अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हम बैक जाएंगे और न्यू टाइप में हम ओपन करेंगे, ठीक है। यहाँ पर आप सिंपली क्लिक करके आप यूआरएल के भी थ्रू यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल हम ऐसे ही रहने देंगे, ठीक है, और आप डू नेम के ही थ्रू कर लीजिएगा, ठीक है। न्यू टाइप में हमने ओपन किया, यहाँ पर लिखेंगे google search console, ठीक है। तो टूल वाले ऑप्शन पर हम सिंपली क्लिक करेंगे, स्टार्ट नाउ पर सिंपली क्लिक करेंगे।
तो आप यहाँ पर अपनी साइट की एक्टिविटी देख सकते हैं, परफॉर्मेंस देख सकते हैं, ठीक है। क्योंकि मेरी साइट एकदम न्यू है तो यहाँ पर थोड़ा इस तरीके से देखने को मिल रहा है। तो आपको sitemap को किस तरीके से सेट करना है ये आपको देखने को मिलेगा sitemap, ठीक है। इस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे, आपको यहाँ पर सेट यूआरएल डालना है। उसके बाद में आप यहाँ पर देख पा रहे हैं सक्सेस अगर आपका हुआ हुआ होगा तो इस तरीके से देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा, क्योंकि अगर आप दोबारा करेंगे तो आपका हो तो जाएगा पर एक ही टिया आएगा लिखा हुआ, ठीक है। मैं यहाँ पर अपनी वेबसाइट के डैशबोर्ड पे आ गया हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पर जाऊँगा एस ई ओ पर, ठीक है। उसके बाद में सेटिंग्स पर मैं यहाँ पर सिंपली क्लिक करूँगा। ये आप देख पा रहे हैं सेटिंग्स पे मैंने यहाँ पर क्लिक किया। उसके बाद में यहाँ पर नीचे से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करूँगा। उसके बाद में ये ऑप्शन है आपका यहाँ पर इनेबल होना चाहिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है, तभी आप यहाँ पर कर पाएंगे। अगर आपने ये प्लीज़ मैं यहाँ पर डाउनलोड कर रखा था तो आपका यहाँ पर sitemap ऑटोमेटो ही यूआरएल बन जाता है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं मैं अपने यहाँ पर यूआरएल को यहाँ पर कॉपी करूँगा और उसके बाद में यहाँ से कॉपी कर लूँगा। यहाँ पर आपका फ़ोटो, लिंक और वेबसाइट और आपका ये सारा कुछ sitemap बन जाता है, ठीक है। उसके बाद में हम यहाँ पर सिंपली पेस्ट कर देंगे और सबमिट कर देंगे। तो सबमिट sitemap देख पा रहे हैं हो चुका है सक्सेस, ठीक है। उसके बाद में हम डिसमिस कर देंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मेरा एक ही आ रहा है, क्योंकि मैंने पहले भी कर दिया था अब भी कर दिया, ठीक है। तो इस बात को आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आपने दोबारा कर दिया है तब, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओवरव्यू पर जो मेरी परफॉर्मेंस देख सकते हैं वेबसाइट की। उसके बाद में अगर आपको लग रहा है कि हम चेक किस तरीके से करें, ठीक है, कि जो हमारी वेबसाइट है, जो हमारे ब्लॉग हैं वो जा रहे हैं गूगल में नहीं जा रहे हैं, तो आपको अपनी वेबसाइट का या फिर जो भी ब्लॉग है उसकी आपको लिंक लेना है। लिंक लेने के बाद आपको करना क्या है, मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ यूआरएल, यूआरएल ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप पेस्ट कर देंगे। उसके बाद में आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। तो चलिए मैं यहाँ पर एंटर कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो आपका सब कुछ यहाँ पर ग्रीन कलर के टिक दिखाएगा और इस तरीके से दिखा रहा है, तो इसका मतलब आपकी वेबसाइट भी गूगल में रन यानी कि सर्च हो रही है और आपके जो पेज हैं आर्टिकल वगैरह वो भी यहाँ पर हो रहा है। तो ये आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं, कहने का मतलब है बिल्कुल सही है। उसके बाद में कुछ चीज़ों हैं जो कि मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर sitemap पर सिंपली क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पर ये देख पा रहे हैं बीस तारीख, बीस मार्च को मैंने यहाँ पर किया, आज बीस मार्च है। उसके बाद में आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं, जैसे कि पेज, पोस्ट, वेब, स्टोरी, ठीक है। तो मेरी कहने का मतलब सब कुछ गूगल में यानी कि शो हो रही हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। इसी के साथ में मैं यहाँ पर परफॉर्म्स पर सिंपली क्लिक करता हूँ तो आप यहाँ पर सब कुछ देख सकते हैं, इम्प्रेशन वगैरह और कितने इम्प्रेशन हैं। तो आप यहाँ से हर चीज़ पर नज़र रख सकते हैं, ठीक है। सी टी आर भी देख सकते हैं मेरा, ठीक है। अभी मैंने एडिशंस के लिए ये साइट नहीं भेजी है, जब मेरे तीस से पचास पोस्ट लिख जाएंगे तब मैं एडिशंस के लिए भेजूंगा, ठीक है।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो में आप सब कुछ सीख गए होंगे। फिर भी आपके मन में कोई भी सवाल है या कोई भी कन्फ्यूजन है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।